सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए।
आज के समय में सबसे अच्छा और बेहतर आय का साधन किराया है। जिसके पास कोई प्रॉपर्टी खाली पड़ी हो तो उसे प्रॉपर्टी का मालिक किराए पे दे सकता है। परंतु किराए पर लेते और देते समय जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है वह है रेंट एग्रीमेंट। आपने अगर कभी किराए पर कोई प्रॉपर्टी दी है या किराए पर ली है तो रेंट एग्रीमेंट जरूर साइन किया होगा। क्या आपने कभी सोचा है कि रेंट एग्रीमेंट 11 महीने का ही क्यों करवाया जाता है, 12 या उससे ज्यादा का क्यों नहीं होता है? आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। ज्यादातर रेंट एग्रीमेंट 11 महीने के लिए ही बनवाया जाता है ताकि उन पर स्टाम्प ड्यूटी का भुगतान करने के लिए बचा जा सके। रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 के अनुसार किसी लीज का एग्रीमेंट का टाइम पीरियड अगर 12 महीने से ज्यादा होता है तो उस लीज एग्रीमेंट का रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। अगर किसी लीज एग्रीमेंट को रजिस्टर कराया जाता है तो उस पर रजिस्ट्रेशन फीस और स्टाम्प ड्यूटी का भुगतान करना भी जरूरी हो जाता है। जानें दुनिया के इन देशों में प्रति व्यक्ति कितना कर्ज है। उदाहरण के लिए दिल्ली में पाँच साल के लिए स्टाम्प पेपर की कीमत एक साल के किराए के दो प्रतिशत के बराबर है और पाँच साल से अधिक के लिए यह सालाना किराए के तीन प्रतिशत के बराबर है। दस साल से ज्यादा और बीस साल से कम के लिए यह सालाना किराए का छह प्रतिशत के बराबर है। अब अगर एग्रीमेंट में सिक्योरिटी डिपॉजिट के बारे में भी कॉन्ट्रैक्ट है तो सौ रुपये सिक्योरिटी के जुड़ते हैं और ग्यारह सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस के भी जुड़ जाते हैं। अगर कोई मकान दो साल के लिए किराए पर दिया जाता है जिसमें पहले साल का किराया बीस हजार महीना है और दूसरे साल का किराया बाईस हजार महीना है तो इसका औसत सालाना किराया दो प्रतिशत होता है, यानी पाँच हजार चालीस। इसमें अगर सिक्योरिटी डिपॉजिट है तो सौ रुपये जुड़ जाएंगे और रजिस्ट्रेशन फीस के ग्यारह सौ जुड़ेंगे, जो कुल मिलाकर बासठ सौ चालीस रुपये का खर्चा बनता है। इसके अलावा वकील और दूसरे कागजी कार्रवाई करने वालों का खर्चा अलग से होता है जो इसमें और जुड़ता है, और इस हिसाब से एक एग्रीमेंट को रजिस्टर करवाने में आठ से दस हजार रुपये लगते हैं। अब अगर कोई बारह महीने या उससे ज्यादा के लिए एग्रीमेंट करता है तो उसको एग्रीमेंट रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ आठ के अनुसार रजिस्टर करवाना पड़ेगा, जिसमें आठ से दस हजार रुपये का खर्चा आएगा, जैसे कि ऊपर बताया गया है। इसलिए इन सब खर्चों से बचने के लिए मकान मालिक और किराएदार आपसी समझौते के आधार पर ग्यारह महीने का एग्रीमेंट बना लेता है।
जिससे उन्हें इस एग्रीमेंट को ना तो रजिस्टर करवाना पड़ेगा और ना ही रजिस्ट्रेशन फीस देनी पड़ती है। हालांकि अगर आप एग्रीमेंट करवाना चाहते हैं तो जो खर्चा होता है उसको मकान मालिक और किराएदार आपस में बांट सकते हैं और स्टाम्प पेपर मकान मालिक या किराएदार किसी के भी नाम पर खरीदा जा सकता है। अब आप समझ गए होंगे कि रेंट एग्रीमेंट 11 महीने का ही क्यों बनता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और हाँ, ऐसे ही लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।